Hello students, this is Ammad Zaidi. As you know very well कि हम इससे पहले टॉपिक अपना कवर कर रहे थे कंप्यूटर सिक्योरिटी एंड एथिक्स, और हमने पढ़ा कि सिक्योरिटी कंप्यूटर की होती क्या है। स्टूडेंट, नेक्स्ट टॉपिक हमारा है Cyber Crime. आपने बहुत दफ़ा सुना भी होगा। स्टूडेंट, जितनी भी कम्युनिकेशन ट्रेड्स जितनी भी होती हैं वो सब कुछ कंप्यूटर नेटवर्क्स पर होती है। ओके, हमने कंप्यूटर नेटवर्क्स इससे पहले कवर किया and you know very well कि क्या होता है नेटवर्क्स। स्टूडेंट्स, इसमें Cyber Crime भी होता है कोई ना कोई। जब आप कंप्यूटर नेटवर्क्स के थ्रू कोई काम कर रहे हैं तो Cyber Crime ज़रूर होगा, ठीक है। साइबर क्रिमिनल्स करते क्या है, जो भी आपका डेटा होता है वो अपने पास से, उनके पास भी कोई ना कोई, अ, डिवाइस होती है जिस डिवाइस के थ्रू वो इलीगल काम करते हैं, इलीगल तरीके से ऑर्गेनाइजेशंस के एक्सेस में इन्वॉल्व होते हैं, फ्रॉड करते हैं ऑनलाइन, बैंकिंग की ट्रांजैक्शंस इधर से उधर करते हैं, और ये हाईली पनिशेबल भी है और ये बहुत ज़्यादा रिस्की भी है। उनके पास जो स्किल्स होती हैं वो गलत जगह पर उनको यूज़ करते हैं, ठीक है, और ये बहुत ज़्यादा पनिशेबल है Cyber Crime, ठीक है। पाकिस्तान जो लॉ है वो ये कहता है कि कोई भी डिफेंड, अ, ऑफेंडर्स जो हैं, ये आपको मैं एक लॉ एग्जैक्टली बता रहा हूँ कि है क्या। Any offenders who interrupts in any kind of in any kind of security or national security, he will get sentence for 3 or 5 years स्टूडेंट्स, कोई भी ऑफेंडर या कोई भी साइबर क्रिमिनल वो इन्वॉल्व होता है या नज़र आता है कि वो किसी नेशनल सिक्योरिटी या किसी ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर कोई रेप्यूटेबल ऐसा काम कर रहे हैं जो हार्म है आपकी वेबसाइट्स के लिए या आपके अकाउंट्स के लिए, तो उनको जेल हो जाएगी फॉर थ्री इयर्स और मोर देन थ्री इयर्स, और उनके ऊपर एप्लीकेबल होगा एक हैवी फाइन भी। ऑब्वियसली होना भी चाहिए क्योंकि ये एक ऐसा क्राइम है जो बहुत ख़तरनाक है, जिसके थ्रू बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस को बहुत इश्यूज क्रिएट होते हैं। अब स्टूडेंट्स, हमारे पास दो तरह की टाइप्स हैं Cyber Crime की, एक हैकर्स एंड है क्रैकर्स। फर्स्ट ऑफ ऑल हम पढ़ते हैं हैकर्स क्या होता है। स्टूडेंट, हैकर वो होता है जो अपने पास सिस्टम जो होता है उसके पास, उसमें अपनी स्किल्स, अपनी कंप्यूटर नेटवर्क्स की स्किल्स, जो एक्सपीरियंस होता है उसके पास, उसको यूज़ करता है गलत मैनर में। वो बैंक बैंक की ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस को इधर से उधर करने में या किसी ऑर्गेनाइजेशन के एक्सेस, किसी पासवर्ड को एक्सेस करने के लिए वो यूज़ करता है, जिसको हम वाइट हैट हैकर भी कहते हैं। वाइट हैट हैकर। स्टूडेंट, ये एक क्राइम है, सही है। आपकी पाकिस्तान की जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन या बाहर की ऑर्गेनाइजेशन हैं सिक्योरिटी की जो है, साइबर सिक्योरिटी की, उनका भी उन्होंने एक न्यू लॉ डाला है कि जिस भी साइबर क्रिमिनल को देखेंगे वो उसको हायर कर लेंगे। रीज़न ये है कि यहाँ पर हैकर्स से पता चलता है अगर वो आ, किसी आपकी ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर इन्वॉल्वमेंट कर रहे हैं जो कि गलत इन्वॉल्वमेंट है, इससे पता चलेगा ऑर्गेनाइजेशन को कि कितना उनका सिस्टम स्ट्रॉन्ग है या नहीं है। और इससे ये हाई हैकिंग का ये भी एक बेनिफिट है कि आपको अपने ऑर्गेनाइजेशन का जो आपका नेटवर्क और सिक्योरिटी है उसका ये पता चल जाएगा कितनी स्ट्रॉन्ग एक्सेस है, सही है, क्या आपका जो काम है वो एक सेफ एनवायरनमेंट में हो रहा है भी है या नहीं। तो हर ऑर्गेनाइजेशन प्रेफर करती है कि एक सेफ एंड सिक्योर्ड एनवायरनमेंट हो, जो हमने पहले ही पढ़ा। तो हैकर का ये काम होता है। क्रैकर्स कौन होते हैं? स्टूडेंट, क्रैकर्स वो होते हैं जो पासवर्ड को क्रैक करते हैं, कोई भी पासवर्ड हो उसको एक्सेस कर सकते हैं। बैंक पासवर्ड हो, आपके ईमेल अकाउंट्स हो, उनको क्रैक करें, तोड़ें, और उनको, ये बहुत बड़ा क्राइम है, उनको तोड़कर लीगल आपके सामने पब्लिक कर दें, दुनिया के सामने कुछ भी कर दें। और बहुत सारी सिक्योरिटी हमने जो है साइबर क्राइम्स देखे हैं कुछ टाइम में, और ये ग्रो भी हो रहा है, बहुत ज़्यादा रैपिडली ग्रो हो रहा है। तो इसके लिए आपको एथिकल हैकर्स चाहिए होते हैं, अच्छे हैकर, गुड हैकर्स जिनको बोला जाता है अपनी वर्डिंग्स में। तो आपको वो चाहिए होते हैं ताकि इनसे इन्वॉल्वमेंट किस तरह से ख़त्म की जा सके।
तो स्टूडेंट्स ये था हमारा टॉपिक I hope आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से क्लियर होगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।